नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya neeti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आचार्य chanakya कहते हैं अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आचार्य chanakya कहते हैं जैसे दीपक का प्रकाश अंधकार को खा जाता है और कालिक को पैदा करता है, उसी तरह मनुष्य सदैव जैसा अन्न खाता है वैसी ही उसकी संतान होती है। दोस्तों, निकृष्ट लोग धन की कामना करते हैं, मध्यम लोग धन और सम्मान दोनों चाहते हैं और उत्तम लोग केवल सम्मान ही चाहते हैं, क्योंकि मान सम्मान सभी प्रकार के धनों में श्रेष्ठ होता है। आचार्य chanakya आगे बताते हैं, ईख, जल, दूध, मूल, पान, फल और दवा, इनका सेवन करके भी स्नान दान जैसी क्रियाएं की जा सकती हैं। हे बुद्धिमान पुरुष, धन गुणवानों को दे, अन्य को नहीं। देखो, समुद्र का जल मेघों के मुंह में जाकर सदैव मीठा हो जाता है और पृथ्वी के चर अचर जीवों को जीवन दान देकर कई करोड़ गुना होकर फिर से समुद्र में चला जाता है। दोस्तों, तत्वदर्शी मुनियों ने कहा है कि हजारों चांडालों के बराबर एक यवन यानी कि म्लेच्छ होता है और यवन से बड़ा कोई नीच नहीं होता है। chanakya neeti में आगे बताया गया है, शरीर में तेल लगाने पर, चिता का धुआं लगने पर, स्त्री प्रसंग करने पर, बाल कटवाने पर मनुष्य तब तक चांडाल अर्थात अशुद्ध ही रहता है जब तक वो स्नान नहीं कर लेता। पचने पर बल देने वाला है। भोजन के समय थोड़ा थोड़ा जल अमृत के समान है और भोजन के अंत में जहर के समान फल देता है। दोस्तों, बिना क्रिया के ज्ञान व्यर्थ है। ज्ञानहीन मनुष्य मृतक के समान है। सेनापति के बिना सेना नष्ट हो जाती है और पति के बिना स्त्रियां पतित हो जाती हैं, अर्थात पति के बिना उनका जीवन व्यर्थ होता है। chanakya जी आगे कहते हैं, बुढ़ापे में स्त्री का मर जाना, बंधु के हाथों में धन का चला जाना और दूसरे के आसरे पर भोजन का प्राप्त होना, ये तीनों ही स्थितियां पुरुषों के लिए बहुत दुखदायी होती हैं। यज्ञ ना करने वाले का वेद पढ़ना व्यर्थ है। बिना ज्ञान के यज्ञ करना व्यर्थ है। बिना भाव के सिद्धि नहीं होती, इसीलिए भाव अर्थात प्रेम ही इन सब में प्रधान होता है।
Chanakya Niti आगे बताती है, शांति के बराबर दूसरा तप नहीं है, संतोष से बढ़कर कोई सुख नहीं है, लालच से बड़ा कोई रोग नहीं है और दया से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। दोस्तों, गुण से रूप की शोभा होती है, शील से कुल की शोभा होती है, सिद्धि से विद्या की शोभा होती है और भोग से धन की शोभा होती है। Chanakya जी आगे कहते हैं, गुणहीन व्यक्ति की सुंदरता व्यर्थ है, दुष्ट स्वभाव वाले व्यक्ति का कुल नष्ट हो जाता है। यदि लक्ष्य की सिद्धि ना हो तो विद्या व्यर्थ है और जिस धन का सदुपयोग नहीं होता है वो धन भी व्यर्थ होता है। दोस्तों, पृथ्वी के भीतर का पानी शुद्ध होता है, पतिव्रता स्त्री पवित्र होती है, कल्याण करने वाला राजा पवित्र होता है और संतोषी ब्राह्मण भी पवित्र होता है। इसके अलावा असंतोषी ब्राह्मण और संतोषी राजा जल्दी ही नष्ट हो जाते हैं। लज्जाशील वैश्या और निर्लज्ज कुलीन स्त्री बहुत जल्दी बर्बाद हो जाती है। Chanakya जी आगे बताते हैं, संसार में विद्वान की प्रशंसा होती है, विद्वान ही सभी जगह पूजे जाते हैं, विद्या से ही सब कुछ मिलता है और विद्या की हर जगह पूजा होती है। दोस्तों, जो व्यक्ति मांस और मदिरा का सेवन करते हैं वो इस पृथ्वी पर बोझ हैं। इसी प्रकार जो व्यक्ति निरक्षर हैं वो भी पृथ्वी पर बोझ हैं। इसी प्रकार मनुष्य रूपी पशुओं के भार से ये पृथ्वी हमेशा पीड़ित और हमेशा दबी रहती है। आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, रूप और यौवन से संपन्न बड़े कुल में पैदा होते हुए भी विद्याहीन पुरुष बिना सुगंध के पलाश के फूल के समान शोभा अर्थात आदर को प्राप्त नहीं करता है। तो दोस्तों, ये थे आचार्य Chanakya जी के कुछ बेहद अनमोल विचार जो मैंने आप लोगों के साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। आई होप आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा और इस वीडियो में आपको सबसे ज्यादा क्या पसंद आया, हमें comment में जरूर बताएं। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही motivational, inspiring, life changing video के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।